श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। इससे पहले के सभी अध्याय सुनने के लिए आप सभी भक्तों का बहुत बहुत आभार। और अब भगवान भोलेनाथ का ध्यान करके आज की पावन कथा का प्रारंभ करते हैं। राजा करंधम बोले, हे ब्राह्मण, आप भगवान शंकर की पूजा का विधान संक्षेप से बताने की कृपा करें, जिसका पालन करने से मनुष्य शिव के पूजन का पूरा फल प्राप्त कर सके। तब महाकाल ने कहा, हे राजन, सदा प्रातः काल, मध्यान्ह काल और सायंकाल में भगवान शंकर का भजन करें। उनके दर्शन और स्पर्श से मनुष्य निश्चय ही कृतार्थ हो जाता है। पहले स्नान करे अथवा यदि रोग आदि संकट से ग्रस्त हो तो केवल भस्म स्नान करे अथवा कंठ तक जल से स्नान करे। यह भी संभव ना हो तो केवल मंत्र स्नान ही कर ले। स्नान के पश्चात ऊनी वस्त्र पहने अथवा श्वेत वस्त्र धारण करें या फिर किसी रंग में रंगा हुआ नवीन वस्त्र धारण करें। मैला अथवा सिला हुआ वस्त्र ना धारण करें। धौत वस्त्र के अतिरिक्त उत्तरीय वस्त्र भी धारण करना चाहिए, अन्यथा उसके बिना पूजा निष्फल हो जाती है। जो पुरुष ललाट में, हृदय में और दोनों कंधों पर भस्म का त्रिपुंड धारण करके प्रसन्नतापूर्वक महादेव जी की पूजा करता है, वह अल्पकाल में ही भगवान शिव का दर्शन पाता है। उपासक अपने सब दोषों को मन से निकालकर भगवान शिव के मंदिर में प्रवेश करें। प्रवेश करके पहले महादेव जी को प्रणाम करें, तदनंतर मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करें और फिर हाथ पैर धोकर मन ही मन भगवान का चिंतन करते हुए उनके श्री विग्रह पर चढ़े हुए निर्माल्य को हटावे। जो भगवान शिव के मंदिर में भक्तिपूर्वक मार्जन करने अर्थात झाड़ू देने का कार्य करता है, भगवान शंकर भी उसके अंतःकरण का मार्जन अर्थात शोधन कर देते हैं। तत्पश्चात स्वच्छ जल से गड़ुओं को भर ले। सभी गड़ुए बराबर होने चाहिए और सुंदर होने चाहिए, उनमें कोई छेद ना रहे, वे फूटे भी ना हो और सबकी बनावट अच्छी हो। सभी वस्त्र से छाने हुए जल से परिपूर्ण हो, उन्हें चंदन और धूप से सुवासित किया गया हो। ओम नमः शिवाय इस षडक्षर मंत्र का जप करते हुए उन गड़ुओं को धोया गया, भरा गया और लाया गया हो। ऐसे 108 गड़ुओं का जुगाड़ कर लें और इतना ना हो तो 28 अथवा 18 गड़ुओं का प्रबंध करें। कम से कम 4 गड़ुए अवश्य रखें, इतने से कम ना करें। दूध, दही, घी, शहद तथा ईख का रस, इन सब सामग्रियों को एकत्र करके भगवान शिव के वाम भाग में रख दें। तदनंतर बाहर निकलकर पहले प्रतिहारों अर्थात द्वारपालों की पूजा करें। उन सबके वाचक मंत्र क्रमशः बतलाए जाते हैं। ओम गंग गणपतये नमः, ओम क्षेम क्षेत्रपालाय नमः, ओम गुम गुरुभ्यो नमः। इन तीन मंत्रों से आकाश में पूजन सामग्री समर्पित करें। तत्पश्चात चार दिशाओं में क्रमशः कुल देवता, नंदी, महाकाल और धाता विधाता की पूजा करें। इनकी पूजा के मंत्र इस प्रकार हैं। ओम कुम कुल देवतायै नमः, ओम नम नंदिने नमः, ओम मम महाकालाय नमः, ओम धाम धात्रे विधात्रे नमः। इस प्रकार बाहर पूजा करने के पश्चात भीतर प्रवेश करके शिवलिंग से कुछ दक्षिण भाग में पवित्रता पूर्वक उत्तराभिमुख होकर बैठें और शरीर को संभाव से रखते हुए आसन पर आसीन होकर क्षण भर भगवान का ध्यान करें। कमल के आकार का सूर्यमंडल है, उसके मध्य भाग में चंद्रमंडल की स्थिति है, उसमें भी मध्य भाग में अग्निमंडल है जो धर्म आदि से घिरा हुआ है। इस प्रकार अग्निमंडल का चिंतन करके उसके मध्य भाग में विश्वरूप भगवान शंकर का भावना द्वारा साक्षात्कार करें। भगवान शिव अपनी वामा और ज्येष्ठा आदि शक्तियों से संयुक्त हैं। उनके पांच मुख और दस भुजाएं हैं। प्रत्येक मुख में तीन तीन नेत्र शोभा पा रहे हैं। उनके मस्तक चंद्रमा से विभूषित हैं। भगवान के वामांग में गिरिराज नंदिनी भगवती उमा विराजमान है तथा सिद्धगण बारंबार उनकी स्तुति कर रहे हैं। इस प्रकार भगवान शिव का ध्यान करें। हे राजन, ध्यान के पश्चात भगवान शंकर जी की सेवा में पाद्य और अर्घ्य निवेदन करें और जल, अक्षत, कुशा, चंदन, पुष्प, सरसों, धूप, दही और मधु, ये अर्घ्य के नौ अंग बताए गए हैं। इन सबको एकत्र करके अर्घ्य देना चाहिए। तत्पश्चात श्रद्धा से आर्द्रचित्त होकर शिवलिंग को स्नान कराना आरंभ करें। पहले गडुआ हाथ में लेकर स्नान करावें, आधे गडुए से शिवलिंग को पहले नहलावें, फिर हाथ से रगड़कर मैल साफ करें, पुनः गडुए के समूचे जल से स्नान करावें, फिर स्नान के पश्चात पूजन करें और धूप दें। इसके बाद भक्तिपूर्वक भगवान शिव को प्रणाम करके मूल मंत्र से उन्हें स्नान करावें। ओम हुम विश्वमूर्तये शिवाय नमः। यह द्वादशाक्षर मूल मंत्र है। इसी मूल मंत्र से जल और धूप से किए हुए पूजन के अतिरिक्त जल, दूध, दही, मधु, घृत और ईख के रस द्वारा पृथक पृथक स्नान करावें। फिर सब गडुओं के जल से स्नान करावें। तदनंतर गंध द्रव्यों का लेपन करके श्री विग्रह का रूखापन दूर करें। रूखापन दूर करके पुनः नहलावें और चंदन का लेप करें। तत्पश्चात भांति भांति के पुष्पों से पूजन करें। उसकी विधि सुनो। आधार पीठ के अग्निकोण वाले पाए में ओम धर्माय नमः इस मंत्र से धर्म की पूजा करें। नैऋत्य कोण वाले पाए में ओम ज्ञानाय नमः इस मंत्र के द्वारा ज्ञान का पूजन करें। इसी प्रकार वायव्य कोण में ओम वैराग्याय नमः, ईशान कोण वाले पाए में ओम ऐश्वर्याय नमः, पूर्व दिशा वाले पाए में ओम अधर्माय नमः, दक्षिण में ओम अज्ञानाय नमः, पश्चिम में ओम अवैराग्याय नमः, उत्तर में ओम अनऐश्वर्याय नमः। इन मंत्रों द्वारा क्रमशः वैराग्य आदि की पूजा करें। फिर कमल की कर्णिका में ही अनंत आदि की इन मंत्रों से पूजा करें। ओम अनंताय नमः, ओम पद्माय नमः, ओम अर्कमंडलाय नमः, ओम सोममंडलाय नमः, ओम वहनी मंडलाय नमः, ओम वाम ज्येष्ठादि पंचमंत्र शक्तिभ्यो नमः, ओम परम प्रकृत्यै देव्यै नमः। इसके बाद ईशान, तत्पुरुष, अघोर, वामदेव तथा सद्योजात नामक पांच मुखों वाले रुद्र साध्य, वसु आदित्य तथा विश्वे देवादि देवस्वरूप अंडज, स्वेदज, उद्भिज और जरायुज रूप स्थावर जंगम मूर्ति परमेश्वर एवं विश्वमूर्ति शिव का नमस्कार पूर्वक पूजन करें। तत्पश्चात ओम त्रिशूल धनु खड़ग कपाल कुठारेभ्यो नमः इस मंत्र से त्रिशूल आदि की पूजा करें। तदनंतर जलाधार के मुख भाग में ओम चंडीश्वराय नमः इस मंत्र के द्वारा चंडीश्वर की पूजा करें। इस प्रकार विधि पूर्वक पूजन करके भगवान शिव को अर्घ्य निवेदन करें। हे महादेव जी, जल, अक्षत, फूल और इन उत्तम फलों से युक्त यह अर्घ्य ग्रहण कीजिए। पूजा की पूर्ति के लिए मैं इसे समर्पित करता हूँ। इस प्रकार अर्घ्य देने के पश्चात यदि अपने में शक्ति हो तो धन के द्वारा भी भगवान का पूजन करें। इसके बाद क्रमशः धूप, दीप और नैवेद्य निवेदन करें, घंटा बजावें और आरती करें। देवाधिदेव महादेव जी के ऊपर शंख आदि वाद्यों की ध्वनि के साथ आरती घुमानी चाहिए। जो देवाधिदेव त्रिशूलधारी भगवान शिव की आरती का दर्शन करता है वह समस्त पातकों से मुक्त हो जाता है। फिर जो स्वयं ही भगवान की आरती उतारेगा उसके लिए तो कहना ही क्या है। जो भगवान शिव के समीप नृत्य, संगीत तथा वाद्य इन तीनों का आयोजन करता है उस पर भगवान शिव बहुत अधिक संतुष्ट होते हैं, क्योंकि गीत और वाद्य का फल अनंत होता है। तदनंतर अनेक प्रकार के स्तोत्रों द्वारा महादेव जी की स्तुति करके दंड की भांति पृथ्वी पर गिरकर प्रणाम करें और देवेश्वर शिव से अपने अपराधों के लिए क्षमा प्रार्थना करते हुए कहें, हे भगवान, मुझसे जो सुकृत अथवा दुष्कृत हुआ है उसके लिए आप मुझे क्षमा करें। जो इस प्रकार भगवान शंकर का विशेषतः इस महाकाल लिंग का पूजन करता है वह अपने पिता, पितामह और प्रपितामह का सब पापों से उद्धार करके चिरकाल तक रुद्रलोक में निवास करता है। इस विधि से भगवान महेश्वर का उपासक होकर और सदाचार में स्थित रहने का व्रत लेकर जो मनुष्य बंधन से छूटने के लिए तन्मय होकर भगवान शिव का पूजन करता है वह सब पापों से छूटकर शिवलोक में जाता है। और जो इस प्रकार भगवान शंकर की पूजा करता है उसने मानो समस्त संसार को तृप्त कर दिया। किंतु हे राजन, यह सब पूजन उसी का सफल होता है जो कभी सदाचार का उल्लंघन नहीं करता है। आचार से धर्म सफल होता है और आचार से ही मनुष्य स्वर्ग का सुख भोगता है।
आचार से आयु प्राप्त होती है तथा आचार अशुभ लक्षणों को नष्ट कर देता है। जो इस जगत में सदाचार का उल्लंघन करके स्वेच्छाचारपूर्ण व्यवहार करता है, बर्ताव करता है, उस मनुष्य के यज्ञ, दान और तप इस लोक में कल्याणकारक नहीं होते। अतः सदाचार का भी कुछ संक्षिप्त परिचय दूंगा, उसे भी सुनो। गृहस्थ को धर्म, अर्थ और काम, इन तीनों के साधन के लिए यत्न करना चाहिए। इनकी सिद्धि होने पर गृहस्थ पुरुष के इहलोक और परलोक में भी सिद्धि प्राप्त हो जाती है। ब्रह्म मुहूर्त में उठें, उठकर धर्म और अर्थ का चिंतन करें। तत्पश्चात शैया से उठकर मल त्याग के बाद कुल्ला और दातुन कर लें। फिर स्नान करके द्विज संध्योपासना करें। विद्वान द्विज को उचित है कि वह शांत चित्त, संयमी तथा पवित्र होकर पूर्व संध्या की उपासना उस समय प्रारंभ करे जबकि प्रातःकाल आकाश के तारे अभी कुछ दिखाई देते हों तथा पश्चिम संध्या सूर्यास्त होने से पहले ही प्रारंभ करें। इस प्रकार न्यायपूर्वक संध्योपासना करता रहे। आपत्ति काल के सिवा कभी भी संध्या कर्म का परित्याग नहीं करना चाहिए। हे राजन, झूठ, असत, प्रलाप तथा कठोर भाषण सदा के लिए ही त्याग दें। दुष्ट पुरुषों की सेवा, नास्तिकवाद तथा असत शास्त्रों को भी सदा के लिए छोड़ दें। दर्पण में मुंह देखना, दातुन करना, बाल संवारना और देवताओं की पूजा करना, इन सब कार्यों को महर्षियों ने पूर्वाह्न में करने योग्य बताया है। पलाश की लकड़ी का आसन, खड़ाऊ और दातुन भी वर्जित है। विद्वान पुरुष आसन को पैर से न खींचे, एक ही साथ जल और अग्नि को न ले जाएं। गुरु, देवता तथा अग्नि के सम्मुख पांव न फैलाएं। चौराहा, चैत्य वृक्ष, देवालय, सन्यासी, विद्या में बढ़े हुए पुरुष, गुरु तथा वृद्धजन, इन सबको अपने दाहिने करके चलना चाहिए। धर्मज्ञ पुरुष को आहार, विहार और मैथुन ओट में रहकर ही करना चाहिए। इसी प्रकार अपनी वाणी और बुद्धि की शक्ति, तपस्या, जीविका तथा आयु को अत्यंत गुप्त रखना चाहिए। दिन में उत्तर दिशा की ओर मुंह करके मल और मूत्र का त्याग करना चाहिए तथा रात में दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके करना चाहिए। ऐसा करने से आयु नहीं घटती। अग्नि, सूर्य, गौ, व्रतधारी पुरुष, चंद्रमा और जल के सम्मुख तथा संध्या के समय मलमूत्र त्याग करने वाले मनुष्य की बुद्धि नष्ट होती है। भोजन, शयन, स्नान, मलमूत्र का त्याग तथा सड़कों पर भ्रमण करने पर दोनों हाथ, दोनों पैर और मुंह, इन पांचों को भली भांति धोकर आचमन करें। नदी में, श्मशान भूमि में, राख पर, गोबर पर, जोते बोए हुए खेत में तथा हरी भरी घास वाली भूमि में मलमूत्र का त्याग न करें। बुद्धिमान पुरुष कुएं आदि से निकाले हुए जल के द्वारा ही शौच क्रिया करे। जल के भीतर से, देवस्थान से, बाम्बी से और चूहों के स्थान से निकाली हुई तथा शौचावशिष्ट फेंकी हुई इन पांच प्रकार की मिट्टियों को त्याग दें। विद्वान पुरुष हाथ को उतना ही धोए जितने से मल की गंध और लेप दूर हो जाए। अपने आप को ताड़ना ना दे, दुख में ना डाले, दोनों हाथों से अपना सिर न खुजलावे, स्त्री की रक्षा करें।
उसके प्रति अकारण ईर्ष्या छोड़ दें। भगवान सूर्य को जल दिए बिना कोई कर्म न करें। प्राणियों से द्रोह न करके मन में भगवान शंकर का चिंतन करते हुए धन का उपार्जन करें। अत्यंत कृपण न होवे, किसी के प्रति ईर्ष्या न रखें, कृतज्ञ न होवे, दूसरों से द्रोह पैदा करने वाले कार्य में मन न लगावें, हाथ पैर से चंचल न हो, नेत्रों से भी चपलता न सूचित करें, सरल भाव से रहें, वाणी से अथवा अंगों की चेष्टाओं से भी अपनी चपलता का परिचय न दें, अशिष्ट पुरुष का संग न करें, व्यर्थ विवाद और अकारण वैर न करें, साम, दान और भेद इन तीन उपायों से अपना मनोरथ सिद्ध करें। दंड का आश्रय तो तभी लेना चाहिए जब उसके सिवा दूसरा कोई उपाय न रह जाए। फटा टूटा आसन, टूटी खाट और फूटे बर्तनों को त्याग दें। हे नृपश्रेष्ठ, अग्नि और शिवलिंग इन दोनों के बीच से न निकलें। दो अग्नि, दो ब्राह्मण, पति और पत्नी, सूर्य और चंद्रमा की प्रतिमा तथा भगवान शंकर और नंदिकेश्वर वृषभ इनके बीच में होकर ना जाएं, क्योंकि इनके बीच से जाने वाला मनुष्य पाप का भागी होता है। विद्वान पुरुष एक वस्त्र धारण करके न तो भोजन करें और न अग्नि में आहुति दें, न ब्राह्मणों की पूजा करें और न देवताओं की ही अर्चना करें। कूटना, पीसना, झाड़ू देना, पानी छानना, रांधना, भोजन करना, सोना, उठना, जाना, छींकना, कार्यारंभ करना, कार्य को समाप्त करना, मुंह से अप्रिय वचन निकल जाना, पीना, सूंघना, स्पर्श करना, सुनना, बोलने की इच्छा करना, मैथुन करना तथा शौच कर्म, इन बीस कार्यों के होते या करते समय जो सदा भगवान शंकर का नाम स्मरण करता है उसी को शिव भक्त जानना चाहिए। शेष दूसरे लोग नाम मात्र के ही शिव भक्त कहे गए हैं। शिव जी को प्रत्येक कार्य में स्मरण करने वाला वह शिव भक्त निश्चय ही शिव स्वरूप होकर अंत में शिव को ही प्राप्त होता है। विद्वान पुरुष पराई स्त्री से बातचीत न करें। यदि कभी आवश्यकतावश उनसे वार्तालाप करें तो माताजी, बहन जी, बेटी अथवा आर्य इस प्रकार संबोधन करके बोले। हाथ और मुंह जूठे हों तो कोई बात न करें और न किसी वस्तु का स्पर्श ही करें। उच्छिष्ट दशा में सूर्य, चंद्रमा, तारे, देवता और अपने मस्तक की ओर देखना भी मना है। बहन, बेटी अथवा माता के साथ भी एकांत में न बैठें, क्योंकि इंद्रिय समुदाय दुर्जय होता है। उनसे विद्वान पुरुष भी मोह में पड़ जाते हैं। यदि गुरुदेव घर पर आ जाएं तो उनके लिए स्वयं उठकर यत्नपूर्वक आसन की व्यवस्था करें, चरणों में मस्तक रखकर प्रणाम करें। विद्वान मनुष्य उत्तर और पश्चिम की ओर सिर करके कभी न सोवे। सिरहाने की ओर दक्षिण दिशा अथवा पूर्व दिशा को रखकर शयन करना चाहिए। रजस्वला स्त्री का दर्शन और स्पर्श नहीं करना चाहिए, उसके साथ बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। जल के भीतर मल मूत्र और मैथुन न करें। भगवान शिव के भक्त को चाहिए कि वह अपने वैभव के अनुसार देवता, मनुष्य, ऋषि तथा पितरों को उनका भाग समर्पित करके शेष अन्न का स्वयं भोजन करें। पवित्र होकर आचमन करके पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके और दोनों हाथों को घुटनों के भीतर रखकर मौन भाव से भोजन करें।
उस समय भोजन में ही मन लगाए रहें और अन्न के दोष की चर्चा न करें। यदि वह अन्न किसी उच्छिष्ट आदि दोष से दूषित हो गया हो तो उस दोष के प्रकट करने में कोई हानि नहीं है। ऐसे दोष के अतिरिक्त किसी अन्य दोष की चर्चा नहीं करनी चाहिए। अर्थात भोजन करते समय भोजन में किसी भी प्रकार की कमी नहीं निकालनी चाहिए। नग्न होकर न तो स्नान करें, न सोवे और न चले ही। यदि गुरु के द्वारा कोई अनुचित कार्य भी हो जाए तो उसे अन्यत्र न कहें। वे क्रोध में हो तो उन्हें मनावें। दूसरे लोगों के मुख से भी गुरु की निंदा न सुने। सैकड़ों कार्य छोड़कर भी धर्म की कथा वार्ता सुने। प्रतिदिन धर्म चर्चा श्रवण करने वाला मनुष्य अपने अंतःकरण को उसी प्रकार शुद्ध कर लेता है, जैसे कि के प्रति झाड़ू देने अथवा सफाई करने से घर और दर्पण स्वच्छ होते हैं। सायंकाल और प्रातःकाल अतिथि की पूजा करके भोजन करना चाहिए। दोनों संध्याओं के समय सोना, पढ़ना और भोजन करना निषिद्ध है। सायंकाल में मोहवश भोजन करने वाला मनुष्य शराबी के तुल्य माना जाता है। स्नान करके मनुष्य अपने बालों को न फटकारे। मार्ग में छींकने और थूकने पर अपने दाहिने कान का स्पर्श करें तथा मन ही मन समस्त प्राणियों से इस अपराध के लिए क्षमा मांगे। नील का रंगा हुआ वस्त्र न पहने और कपड़े को उल्टा करके न पहने। मलिन वस्त्र त्याज्य है तथा जिसके कोर या किनारा न हो, ऐसा वस्त्र भी धारण करने योग्य नहीं है। हाथ, मुंह और पैर धोकर आसन पर बैठें, फिर दोनों हाथ घुटनों के भीतर रखकर तीन बार आचमन करें, दो बार मुंह पोंछें, फिर जल से मुंह, आंख, कान, नाक तथा अपने मस्तक का स्पर्श करें। पुनः दो बार आचमन करके सब कर्म करें। छींक और थूक आने पर, दांत में अन्न फंस जाने पर तथा पतितों के साथ बातचीत करने पर अवश्य आचमन करना चाहिए। विद्वान पुरुष को सदा तीनों वेदों का स्वाध्याय करना चाहिए तथा धर्मपूर्वक धन का उपार्जन करके आत्मकल्याण के लिए यत्नपूर्वक भगवान का यजन करना चाहिए। बुद्धिमान पुरुष को उचित है कि वह नीच श्रेणी के मनुष्यों के लिए कभी भी अनादर सूचक तू का प्रयोग न करे। गुरुजनों के लिए तू कह देना या उनका वध कर डालना दोनों बराबर है। सत्य बोले, मित्र भाव से रहें। सदा ऐसी बात बोले जो दूसरों को सांत्वना देने वाली हो। परलोक में जो हितकर हो उसी कार्य में गंभीर बुद्धि वाले पुरुषों को अपना शरीर और मन लगाना चाहिए। स्वच्छ इंद्रियों वाले पुरुषों को तीर्थ स्नान, उपवास, व्रत, सत्पात्र को दिए गए दान, होम, जप, यज्ञ, शिव पूजा तथा देवताओं की विशेष पूजा आदि के द्वारा सदा अपने अंतःकरण का शोधन करना चाहिए। हे राजन, जिस कार्य को करते समय अपने आत्मा को घृणा न हो तथा जो महात्मा पुरुष के लिए गोपनीय अर्थात छिपाने योग्य न हो, वह कार्य अनासक्त भाव से अवश्य करना चाहिए।
यह मैंने तुमसे संक्षिप्त में सदाचार का किंचन मात्र वर्णन किया है। शेष बातें तुम्हें स्मृतियों और पुराणों से सुननी चाहिए। इस प्रकार भगवान शिव की प्रीति के लिए धर्माचरण करने वाले सदगृहस्थ को इहलोक में धर्म, अर्थ और काम की प्राप्ति होकर परलोक में उसका परम कल्याण होता है। नारद जी कहते हैं, हे अर्जुन, जब महाकाल जी इस प्रकार भांति भांति के धर्मों का उपदेश कर रहे थे, उस समय आकाश में बड़ा भारी शब्द हुआ। तदनंतर महाकाल भगवान शिव के परम धाम को चले गए। हे कुरुनंदन, इस प्रकार इस महालिंग का आविर्भाव हुआ। महाकाल का यह कूप और सरोवर भी परम पवित्र एवं सिद्धिदायक है। हे कुंतीनंदन, जो मनुष्य यहाँ इस लिंग की आराधना में संलग्न होते हैं, महाकाल उन्हें अपने हृदय से लगाकर भगवान शिव की सेवा में प्रस्तुत करते हैं। हे अर्जुन, इस प्रकार महिसागर संगम तीर्थ में ये सात लिंग प्रकट हुए, जो श्रेष्ठ मानव इस प्रसंग को पढ़ते और सुनते हैं वे भी धन्य हैं। नमः शिवाय। आज की कथा का यहीं पर समापन करती हूँ। इसके आगे का वृतांत आप कल की कथा में सुनेंगे। और आज की कथा आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और अगर संभव हो तो वीडियो को शेयर भी किया कीजिए। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।